अहना आपुरे मानपक्षम अहर देवतया अतिवाहिता आपुरे मानपक्ष देवताम प्रतिपद्यन्दे अहना आपुरे मानपक्षम की वागे कर रहे हैं अहर देवतया अहर देवता के द्वारा वो कैसी है ले जाने के सभावाली अतिवाहिता उपासका हा कुदि थेंगर पुछल्शाओं प्रूषा। कि आप फोरी मार्ण पुछाओं यानュशन वाधां उदंग उत्तराम दिशम आधित्य सविता एत तान मासान प्रतिपद्यन थे शुगल पक्ष देवतया अतिवाहिता संत हुआ आप और पक्ष मले शुकला पक्ष अधिनारी देवता से निकल करके कहा जाएंगे जो शे मास जिसमें उत्तर दिशा के ओर जुकता हुआ आधित्य जो सविता है वो भ्रह्मन किया करता है तान मासान उन मासों को प्राप्त कर जाएंगे शुकला पक्ष की देवता के द्वारा अतिवाहित धो के पौँचा दिया जा रहा है जो उपासक लोग वे इन देवताओं को प्राप्त करते हैं यहाँ वे मासान निती बहुचनात संगचारिन्या शड उत्तरायन देवताहा मासान करके बोचन जो प्रयोग किया है वो ग्यापन करता ही एक देवता नहीं है छे देवताओं का संग है और सहचार एक साच चलने वाले संगचारी नहीं है वजड उत्तरण देवता है ते ब्योमासे ब्योशनमासे देवता भी अतिवाहिता अवशनमास के विमारी देवतां के द्वारा ले जाये गए वह उपासक लोग देवलोका विमाने नीम देवतां प्रतिबद्यंते देवलोका विमारी देवता को वो प्राप्त कर जाएंगे देव लोकात आधित्यम आधित्याद वईध्युत्म विद्ध अभिमानी नीम देवतां प्रतिपत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत् वह आगे जानी सकता है इसे वह आगे पहुंचाने वाला नहीं है बलकि इन उपासुं को लेने के लिए दूसरे आएंगे लेके जाएंगे क्योंकि इन लोग का गति वहीं तक है इससे आगे वो देवता का गति नहीं है उत्तरवर्ती लोकों में जाने का अधिकार विद्युत देवता को नहीं सामर्थी नहीं उसका अतेवा उत्तरवर्ती लोकों से निचे एक आमानवी पुरुष का जाता है यह जो मानवी पुरुष है और वो आमानवी पुरुष है वो मानस पुरुष है ब्रह्मा का वो आएंगे ले जाने के लिए इसरे का दे विद्युत देवतां प्राप्तान ब्रह्मलोक वासी पुर यह विजो देवता के पास विराजमान इनु पासकों को ले जाने के लिए ब्रहम लोक का वासी जो पुरुश हैं जो ब्रहमां के मन के दर उस्रिश्ट पुरुश हैं वो कोई न कोई आते हैं एकित अमने आकरके ब्रह्म लोकोTकी ओर इनों पासकोंं को ले जाते हैं ब्रह्म लोकान य ЭТИ अधरोत्र भूमी भेधे न बिन्ना इति घं़्यां दे। हिए यह हैं पिए लोगह नहीं ना उन में पिए उपासना का ब्रह्म लोकान में जो कावा अनेग लोकों में से किस लोगों को प्राफ्ट करेगा उसके उपासने की ब्रह्म लोकान में जो कावा नेग लोकों में से किस लोगों को प्राफ्ट करेगा उसके उपासने की प्राफ्ट करेगा उसके उपासने की प्राफ्ट नहीं वह तो सत्त और समझना पड़ेगा उसमें भी अधरोत्तर भूमी बेदेने भिन्ना, वह भी अधरोत्तर भाव से भूमी अपकी उपासना की स्थर का भेदे, या भूमी से ताथ में स्थर, इति गम्यन दे बहुचन प्रयोगार, इति बहुचन क्यों बोलती शुरुती, उपासना तारित जैसे उपासना उस ब्रह्म लोक में भी उन लोक में किसने किसी को अप्राप्त करेंगे, ते तेन पुरुषेन गमिता संत, तेन मानस पुरुषेन, ब्रह्म लोक में का निवासी, ब्रह्म के मन के निर्मित, उस मानस पुरुषों के द्वारा, तेन पुरुषेन मानस पुर उन ब्रह्म लोकों में पराहा प्रकृष्टासंतह स्वयं परावत प्रकृष्टासंतह समच्रान अनेकान वसंदी। ब्रह्म का अनेक कल्पों तक विवास कर समच्रान वसंदी। अगला जो ब्रह्मा बनेगा उसके संसार उनका फिर जनम होएगा। इसे कते असमिन संसारे। इस ब्रह्मा का जितना कल्प बाकी है उतने कल्पों तक वो आएगा नहीं। इस ब्रह्मा जी की उपासवें उसने इस ब्रह्मा के सुर्प तक प्राप्ट कर चुका है। वहां बना रहेगा। और वहां जाने के पर तीन गति कहले बार कही बार वजार हो चुका है। वह सकता है। मुक्ष भी हो सकता है। ब्रह्मा जी के काल में कोई देवतादी बन जाएगा। जोरू देख। कि यह हो सकता है। जनम ही लें। ज बने लिएक है कि इनहों विकलक फांपर दिया गया। निर्वर होता है, वह सकता है। जो जाकर कि उन ब्रह्म्त लों में से, पौन से लों में पिस्ठतर है ह। वहां रहकर के जड़ी भूतiblवार रहरा है। प्रक्रतिलय हो कर रहं रहा है यह विजय वान हो कर रह रहा है यह वहां जाकर कुछ उपास नहीं लगा यह का सभुर्म वेस्जी प्रमात में उन्सपपन उन्सब्रम अब्रह देश हो जाए और उसे प्रमग्यान है कि निर्वर होता है जाने के बाद किस प्रकार रहता है करमफल भूग करने में लग जाता है यह उसकी वईराग की कावी जो संसकार है उस संसकार वशात वह अभ्यास में लग जाता है निर्वर है कौन सा संसकार वहाँ जाने के बाद प्रबल रहता है इसरे काते हैं अस्मिन संसार इन्यपुर रागमनम क्यों बोल रहे हैं यह कौन सा शब्द है निर्णे करता है कि इस संसार में आएगा अगले ब्रह्मा की अगले होने वाला संसार में आएगा आ सकता है इसे क यह इती पूरपक्षी करता है आरे यह से आप इतना प्रश्यत प्रक्तिम ले रहे हुग इह या प्रश्यत वाचक नहीं है आक्रती वाच्ट की जाते वाच्ट जर्वाचक यह इदि आक्रती मात्रेत ग्रणऄ में दिचेट शवोबूते प्रण debate थि यत्वत फीचुट 9 काता है श्वो भूते पॉर्ण मासी में श्वो भूते शब्द विशेशन वेर थे वहाँ आकर दिवाच चेकर कि रोज रोज दो होता नहीं कल होने वाला पॉर्ण मासी और कि परसु भी होने वाला है कि पॉर्ण मासी कल होने वाला पॉर्ण मासी क्यों कहना होने वाला बढ़ मासी बात कतम हो गई यह था तता यहाँ वो उस शाका माधिन शाका में जा यहाँ यहाँ है वो कोई अर्थवान नहीं है इतरे व्यावर्तक कत्वे नहीं तो गरन नहीं करना यह पूरपक्षे करना यद्वत्ति थी नीचे टिका में थोड़ा देख लेना इसलिए आनदिरी यह था श्वोबूते पौरणमासीम यजेता ऐसा किसने प्रयोगवा इतर आकरती ही पौरणमासी शब्दारता आकरती में जाती चारन में जाती ही इतरता पौरणमासी तावचिन्णमी द्यावत सखल पौरणमावमिया करना यह श्कताद पर जाती पर कुसको लिया गया है उसी प्रकार यहां पर भी अपर शब्दारत हा शोबूतत तंच फिर शोबूतत तुग्या है यह थी वहाँ पौरणमासी तो जाती लेलोगे सखल पौरणमाई लेंगे तो कल की पुर्णी मा एक कहना व्यर्थ हो जाती न सखल नहीं ग्रहन होगा यह थी कल का इविशेशन को भी साल ठक मानोगे फिर तो पौरणमासी तो चिन सखल पौरणमा ग्रहन नहीं आएगा कि सखल और कल यह दोनों परसे ब्रोधी होगे जब कल का कहद होगे तो एक होगा हो कल का होने वाले वह एक ही है न सारी आएंगे क्या माँ पर जब सारी को लोगे तो कल का इविशेशन व्यर्थ हो जाती है पर इस पर विरोधी होने से सर्वम का एकम के साथ विरोध है ही यह नहीं इसे जब कह दिया गया, कल भी पूर्णिमा में कहरो, यह कहना वेर्थ हो जाएगा, वह विशेशन सार्थक नहीं होता, वही ठीका करकर है, शोबूतत्व तोंच न व्यावर्दगम, इसे शोबूतत्व किसी का व्यावर्दग नहीं हो सकता, जब सकल को ग्रहन करना है, तो कि को व्यावर्दग करोगे, कौचित को लेना, कौचित को न लेना, ऐसे सिती हो, तो विशेशन क्या करेगा, जिनको नहीं लेना है, उसको बोद करा देगा, इतर का व्यावर्दग कराएगा, जब सब को लेना ही है, व्यावर्द यहीं नहीं रह गया, तो व्यावर्दग व पूर्ण मासी पस लक्ष जो इस्टी है वो होता ये प्रदिपद का सुभगो नियमात तथा यह उसी प्रकर यहाँ पर भी आक्रतेरिय शब्दार्थत्पात यहाँ पर भी जो यह शब्द से आप आक्रती ले जो आगे आए जो कौन मुल मंत्र में क्या तो यह किसका यह प्रक परकवर्न में को रहरा हो है तो दो वह अन्य मिशिषण जो होते हैं अगले संसार में आ सकता है कहना आपको यहां कन अस्मीन संसार्य नपन्रावर्त है पूरावरती किसी भी काल में नहीं होना था, फ़िर तो यह ग्राण करना वियर्थ हो जाएगा शोबूते पुर्ण मासी में तो क्या है पुर्णीमा कल की भाव को प्राप्त हो गया हो ऐसा दिन कौन होगा प्रतिपदा ये प्रतिपदा के सुभई करना चाहिए ये ग्यापन करने के लिए शोबूते शब्वावी सार्थक है वह रतनी है वा कल की पुर्णी मारत आप गलत लेकर के विशिशन की वरतना बता रहे हो ये वावर कल की पुर्णी मारत नहीं है कल भाव को कल का भूतकालत को प्राप्जो पुर्णीमासी है रैंने के दिन मेरे समू kı और कि अप्रतिपदा बहुति करने सकाओधा कि अयह सक उंू यह खुआ हो Sind रहरु अप पिरिमा का दिन भी करदां लोगति हैं कि निदें पूर्णमासी में तो बोला है फैथ इधियो imagin días पूर्णमासी proceeding में है। श्वभूततम, मैं भूतकाल विश्टतम, पौण मासीक के अंदर भूतकाल विश्टतम को क्या उपन करा रहा है? श्वभूततम अनुक्तम नज्यायते, अरेदेवा श्वभूतत þबूत्य सब्द ना होता, तो ये बातीяжे मालम नहीं होता इती युक्तम विशे युटम इसला वहां तो विशेशन यथा सार्थक है यहां पर भी समझना नहीं तो त्र आकरति श्वाशब्दार्थ विज़ते थी श्वाशब्द निर्थक एव प्रयुज़त है फिर भी वहां प्रशुटे बूते पूर्ण मासीम कहते श्वो भूते ज्वाशब्द फिर वहां निरर्थक हो जाएगा बाँ कोई बात है वयसे यह ज्वाशब्द क्योंब है लिए वह द्रवी नहीं है वह द्रवी में जाती ओती है तै से जाती वह आकर्ण भी नहीं मानते हैं आकर्थी ग्रहना उसने कहा है साफ ही जाती को और सबसे बड़ा उनके हैं तो विशेशनवादीवी है कि जो सप्तम द्रव्यम और चादिव असक्त्व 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 ने अध्रव्य आर्थे स्चेतर निपासंगय विशेश्ट अध्रव्य आर्थे स्चेतर निपासंगय विशेश्ट नहीं होता है और जो जाती नहीं हो सकती और श्वस्षब्द अवे होने के ना पर उसमें आकर्दी अई इसे प्रश्णी खतम हो गया वो आकर्दी वाजचा के जो कहना पूरपक्षन है आकर्दी वाचकी नहीं हो सकता है के एश्वसषब्द विचार कर गए तो आकर्दी वाजचक नहीं है श्रोसब्वltat के एक पधपने लोग तो समस्यां ढ Euch सार्थ कहे हो और नवासी में भूत तड holiness तक के ऐऊ ताकि प्रधिपदा में आप कर सके है इस लख्षक साल辉ग तो बुझारों कि विशिट के लक्षत करना आप दुझे आप पौत नहीं होने वाल आप उसक अकृति तो मान रहे हो नहीं हो सकता पोई करें नहीं तत्र अकृति ही कौन श्वह शब्दा निश्ट नहीं कोई नहीं नहीं सकता इसले भूते पोडन मासिम इतना काने से काम चलता है ऐसे काने वालों के लंग इसले हो फिर तो श्वास शब्द वहाँ जो प्रयोग या और निरर्ट कही प्रयोग है मालों को यहापति नहीं है यह ये तर तो विशेशन शब्द प्रयोग ते अन्विश्य माने इसना निर्णने क्या हुआ शोबूते में शोबूते में शोबूत शब निर्णने नहीं है तो इसनी सिग्दानती निकलेगा आप इशेशन कहीं प्रेवग हुआए तो पहले विचार करके देखना चाहिए इस विषेशन का क्या फल है यदि फल नहीं है तब तो उसको निरतक मान लेजी अर पल है उसमों सार्थक माने में कोई आपते है इसे कहते हैं यत्र तो विशेशन शब्दे प्रयोगते हैं जिस विशय में विशेशन शब्द का प्रयोग किया है उस विशय के बारे में आप अनुवेशन कीजिए चिंतन कीजिए यहां से पुन्रावरतंते के लिए विशेशन जो द विशेश्वुता पदार पर चिंतन करने पर मालम होता है, वहाँ शब्द ये दिपी नित्यमोक्ष को बाचके, नित्यमोक्ष प्राप्ति होती है, यह नहीं है, फिर तो विशेश्वान को सार्तक मानो, जिस विशेश्व के लिए विशेशन शब्द का प्रयोग थो रखा है, उस विशेश्व के बारे में विचे विचार करने पर उस विशेश्वान को विशेश्वान फलंचे नगम्यत है, यह उस विशेश्वान का उस विशेश्व में किसी चीज़ के व्यावर्तन या लक्ष जब कोई फल नहीं है, त्याग करना उचित है, और जहां कहीं फल है, त्याग करना उचित है, और जहां कहीं फल है, त्याग करना उचित है, और जहां कहीं फल है, त्याग करना उचित है, और जहां कहीं फल है, त्याग करना उचित है, और जहां कहीं फल है, त्याग करना यह निखला ब्रह्मा का जो यह कल्प है वह कल्प समाथ उनके बाद अगले ब्रह्मा का कल्प में इसके आवरती जरूर होगी इसलिए यहां यहां जो अगला शाका का उड़नने उसके लेना चाहिए और यह इदिन ना हो फिर पंचागनी विद्या जो यहां पर प्रक्णुए समझा गया वेराग्यार्थ वेर्थ हो गया जैब इससा मोग्ष होजा ब्रह्मग्यान की जरूर्द गया है सब गरस्ति बन जाओ पंचागनी विद्या खरो उपासना मोग्ष हो जाएगा पिर सन्यास अन्यास की सबाद की क्या जुरूर्द इसका इसलिए भी यह सिद्ध करना जरूरी था यहां भाशकारी से जान बुझ करके मांधिन शाका के यहां कविश्ण दिखा करके चार करते विए कहा असम संसर्य अवश्यम्यवा अवड़कंते अप्यायस्व अभक्षियस्व इत्टेवं एनागंस्तत्र भक्षयंदी ते शाम्यदा तत्परियवैती अथ इमंव आगाशम अविनिश्पद्यंद आगाशाद्वायूं वायोर्ष्टिम् रिष्टेह पृत्वीं ते पृत्यम् प्राप्यन्नम्भवंदी ते पुना पुरुशागनों हुएंदे तो योशागनों जाएंदे लोकान प्रत्यु थाइनस तो एवं मेवनु परिवर्तंते अथया एतो पंथानव उन्न विदु हूँ ते कीटाहा पतंगा यदिदंद शूकं सारे प्रस्टों का जवाब करत उजड़ा लाति कॉंसे इंस मार रह मिट कॉछ CT कंटिकां में जख रहा करेंगे और शुन प्रस्टों कोर्श्च का जवाब ओं आदे वारा झताएंगो 금न वटिदा cudkat केवल कर्म की बात हो रही अगेद ऑब केवल कर्मी और जिन लोकों यहा Testament के संभवंदी कते हैं और वो उन रातर विद्वाने नहीं के प्रबत जाते हैं प्राप्ण को वह वहां से उसको पहुंचा दिये पित्री लोग में पहुंचा दिया इसे पित्र लोग को ही पहुंचता है पित्र लोग को प्रात करेगा और वहाँ वहाँ दियाद से वहां जाकर अन्हों गया है देशंद्रम प्राप्या अन्हम भवंथी ऋसे काम लिए करेंगे उसे काम लिया गरेंगे अलग-अलग प्रकार की काम लिया करेंगे जिसके हाथ दे पहुंचा वह इसे काम लेना चलू कर देगा सब काम लिया करेंगे अब वह भी सेवा का भी आवसर समाप्त हो जाता है सेवा का भी पुंडिया खतम हो गया जितना पुंडिता सेवा करने के लिए आवसर था वह जब समाप्त होता है तो वह देवता लोग लेकिन कैसा उपभू करते उसको बढ़ाओ खाओ बढ़ाओ वहां उस चंद्र लोक में ते देवा तान उन उपासवन जो गेवल कर्मियोंगो जिस प्रकार इस लोक में रित्विग लोग करते वुसी प्रवर्देवतल हुआ करते यह था सोम अम्राजानम करते रित्विग लोग यहां कैसे बान करते हैं जो पात्र में थोड़ा थोड़ा रहता है आउसको पीते हैं फिर उसे भरते हैं फिर भरते हैं फिर भरते हैं फिर पीते हैं आप्यायस्वा अपक्षियस्वा आप्यायस्वा अपक्षियस्वा भरो समाथ करो भरो समाथ करो ऐसा बोलते हुए ऐसा काम करते हुए मंत्र नहीं में वोकिकार नहीं बूला जा रहा है मनें जो करते हैं किस प्रकार से वो बता- करते हैं उपप भुण जते सेव कम इवर राजा एक रहती है तेशाम यदा तत परियवती तत परियवेटी और जब उनका समय और उनके जो करम था चंद लोख में जाकर कि उनलों की सेवा पाणि करने का करम था उसका वहकर जब सनाथ हो जता है परियवेटी यदा तदा लिवें जाते हैं कर दो कर क्या हो जाते हैं पुर्शाग न होए इंदे आदमी उसको खाएगा पिएगा खापिने के बाल वीरी बनीगा तो योशागनों जाएंदे फिर वह योशागनी में प्रवेश करगे वहां से पुना पुर्षवचो भवती पुर्षवच्छ शब्द वाक्त वाच्य हो जाता है लोकान प्रत्य उथाई नहां इस प्रकार पुनावे पुर्ष ये स्तुरीर पुर्षवच शब्द वापस लोग में पहुंच जाता है बार बार इस प्रकार वह आते जाते रहता है और जो लग इसके भी अधिकारी नहीं दक्षायन मारगा वे ऑथे ये तो पन्तानों नवीदू अर्त इन दोनों मारगों की अधिकारी नहीं है जो वह लोग कहा जाएंगे? कलते कीटा, पतंगा, एदम, दंद शुगं, वो कीट, पतंगा, खटमल, मच्चर, यह सब बनेंगे. दंद शुकाम, जितरे विए तीरत स्थडों में से सबसे ज्यादा मच्चर और माये भी बनेंगे न, खटमल. जितने वहाँ गए हैं और वहाँ जागे खटमल की हैं, वहीं मच्चर बनेंगे, वहीं कटमल बन जाएंगे, मरने के पाद. तीरत यात्रा करने गए हो, तो तीरत यात्रा करो, वहाँ का स्थान का जो नियम है, तीरत स्थान का उस नियम का पान करना अच्छाएंगे. जब पहले जानकर जो जब आओ जारुए ख diferentes जाओ पहले वहां का स्थानिय नियम को जानना पड़ेंक, क्या क्या करना है, वीजी को समझे, तो क्या समझे कि गरना क्या है, अपना बाबा दर्शन कराए इतनी से नहीं होता है, विधी है न, कैसे दर्शन करना है, किनका किनका करना है, क्या क्रम है उसका, सब समझ रहे हैं, उस विधी के अनुसार सब का दर्शन पाओ, और फिर आओगे तब तुम्हें कोई दोश नहीं लेगे, तब तुम्हें खटमल मच्छर दाने वहां बनने नहीं पड़े, नहीं त इसतनी लोग वही जाते, सबसे ज्यादा लोग जाते हैं, क만 जाते हैं, वहां जाते हैं विधिovत कुछ करते हैं, क्योई कर सात.А д 곳 करते हैं, पंदा लड़ जाएंगें, ono 15 रुपया की स milliards. si Minato कर देते नहीं आपने से रस्ता बतल देते हैं कौन ना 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 विश्वनात मंदर में जाने की लब तब उसे पर अनिसम करके विर्भामी क्यों में गुशना किसने का पहले से गुशने को आपको फिर गंगा जी में स्रान किजिए सबसे पहले स्रान कर लो काल भरो में जाओ अनुमति पालो कि मैं बनारस में तीन दिन दोना चाहता हूं और आप द्वार बाले आप हमें आज से अनुमती दें ताकि हम नित्य यहाँ शिवा राद ना कर सके तो उनकी अनुमती पाके तब चलो फिर गंगा जी स्रान गंगा स्रान करने के पस्चात साक्षी विनायत के यहाँ पर हाजरी लगाना पड़ेगा भगवन हम आगे हैं हमारा नाम लिख लीजिए यहाँ था यहाँ पर साक्षी विनायत फिर वहाँ से निकलो डुंडी राज उनका दर्शन वहाँ से निकलो अन्नपूर्णा अन्नपूर्णा से सीधे जाओ धरमेश्वर धरमेश्वर की बाद विशालाक्षी फिर वहाँ से आना चाहिए वश्वनात तब होता है का विश्वना से निकल करके ज्यानकूप में जाओ ज्यानकूप का दर्शन वहाँ से आच्छा मन करके तब वापस आ सकते हैं बनास छोड़ सकते हैं इतना विधी कौन पालं करता है जानते भी नहीं लोग करते भी नहीं पहले जानकारी लेकर करना चाहिए खीक विश्वनात अंदर के पीछ है जग्यान कूप काते हैं मस्जिद वहाँ जल मिलता है ऐसे थोड़ी दे रहे हैं हो विधी के अनुदार है वहाँ आचमन करना पड़ता है अनमति लेनी पड़ेगी मैं बनार से जाना चाहता हूँ अब हमें जाने दिया जाए और हमारी यात्र को सफल करें इसरे वहाँ आचमन लेकर जल लेकर पीकर चलना पड़ता है तक किटा पतंगा है इदम दंदशो का मंत्रा आर्थ हो गया वाई बाषि में अथक पुनर ये नईवम विदो हो उतक्रांत्यादी अगनिहोत्र सम्मुन्द पदार्थ शटक स्यव वेदिता रहा एवम मने ये जो पंचागनी उपासना अथो हिराणिगर उपासना इत्त्यादी इत्त्यादी जो पताये गया जो उत्रायन मार के अधिकारी जो जो ज्यान होनी चाहिए वो जिनके पास नहीं है वो काम जिनोंने नहीं किया एवम नविदो ये एवम नविदो उतक्रांत्यादी अगनिहोत्र सम्मुन्द पदार्थ शटक स्यव वेदिता अर्थत क्या है किल कर्म कही ज्या नहीं पुत्क्रान्त यादी अग्निहोत्र संबंदी जो छट पदार्थ जनक ने जो पूछाता याग्यलकर जवाब में दिया उनी पदार्थों का वेदिता आरा ये केवल कर्मिला स्पष्ट कर लिया कहने का ताथ पर ये केवल कर्मि यग्यीन अगनिहोत्रादिना दानिन अबरिरवेः बरीरवेधी भिक्षमानेशु दरविस्वमिभाग लग्षन इःन तपचा बहिरवेदि येव दिक्षाध्य वितरिक्तेन ख्रिचुचशांद्रायनादिना लोक आंचियन्धी यग्य हो गया अग्नियोत्रा दिकेवल कर रहा है और दांस भी बहिरवेदी दान लेना करमकांड अंतर भूत अंतर वेदी दान नहीं बहिरवेदी दान गया है भिक्ष्य माने ये शो द्रवी समी भाग लखे ना भिक्षादी मांगती व्यावि लोंगो जो उनके वांचित अपने द्रवी के समी भाग करते और प्रदान करना तपसाका आर्त भी बहिरवेदी तप लेना अंतर वेदी नहीं ये जिख्षादी वितर्पे जिक्षादी से उक्तों करगे अंतर वेदी तप हुआ करता है जो दूद का वरतादी करना पड़ता है यग्येग में जो करना पड़ता है उसको नहीं लेना इसे दिक्षण आधी वित्रिक्ते न कृच्छ चांद्रायन आधी न कौन सा है यह से कृच्छ चांद्रायन वेत्रा बेकाई शिफ्रत करते हैं यह सब भीरवेदी है यह सब तप जो आपका बहीरवेदी तप है इत्याद्यों के द्वारा लोकान जैन्दी लोकों को प्राप्त करता है पित्र लोकान जैन्दी तियर्थ क्योंकि आपर मार्क के दोरा दू मार्क से पहुंचो पित्र लोक जा रहा है न वो इसले पित्र लोकान जैन्दी अर्थ स बोचन प्रहु यहां तो वे कैसे पहुंचतें पित्रिण लोग सबसे पहले वे लोगते दूमः विसंभवंदी उत्तरमार्ग इव यहां पिद्यवत अव दूमदी शबत वाच्छा धूमदेवतां परतिपध्यंते इत्या उत्तरमार्ग में जैसे समझाया उस प्रकार यह पर भी समझ लीजिए जित्रेवी शब्द धूमादी शब्द इनकार्थ कहले ना तत्त द्विमानी देवता इसलिए धूम देवताम प्रतिपद्यनते यह अर्ष्ट इसकार्थ धूमाम अभी सम्भवन्ती का आतिवाहित कोणे यह करमी इसलिए अतिवाहित लोग हो गया करमी इनके अतिवाहक हो गया तत्त देवता इसले कि ते आतिवाही कत्दच देवतानां तद्वदेवपूर्वदेव समझनां अरो था उत्रायन मारते में जैसे वह समझाया वैस यहां भी ग्रहन करना है दूमाद रात्रुम रातरे देवादां तो अपक्षिय मान पक्षण अपक्षण देवादां प्रोर्व प्रेक देश्टक जशन का शूर्य माशा गाσιों के आप। नामने उत्त संग है, उप Means विसी नाम से पुकाना जाकता है, दक्षनान अभिमानी देवता दक्षनान देवता, रातर देवता दौम बैवता उनका अलग कोई नाम नहीं वरना की मासे पित्र लोकम, और मासा भिमानी देवता उनको कहां पहुंचा दिया पित्र लोक में पहुंचा दिया और पित्र लोकम मने पित्रो यत्र शेरत तम लोकम न तो पित्र लोक का अभिमानी देवता और तो पित्र लोक का देवताम पित्र लोक का चंद्रम पित्र लोक से चंद्र को प्राप्त है चंद्रम प्राप्या और वे लोग चंद्रमा को प् मतलब गया भोग्यताम आपज्यन थे भोग्यताम रोटी बन जाएंगे उनको आप देवता खा जाएंगे ऐसे नहीं है वहाँ सेवा भोग्य उपभोगे थे जैसा राजा के सिवक होते हैं उसी प्रकार देवताओं के सब कर्मिजा करके सिवक बनते हैं इसले द्रश्टाम दे रहें राजानम यह यथा सोमम राजानम यह यग्ये रित्विजह आपयेस्व अपक्षियस्वईती भक्षेंती एवं एनांस चंद्रम प्राप्तान कर्मिणो भृत्यान इवस्वामिनो भक्षेंती उपभुण्जते देवाहा तास्तत्रा अन्न भूतान उस चंद्रमा में चंद्रलोक यहां पर लेना यह चंद्रमा ने लेना यह दिखाई देता है चंद्रमा यह नहीं वो पित्र लोक से भी उपर में रहने वे चंद्र लोक है, वो लोक अलग है, यह तो पृत्वी का टुकडा है जो पृत्वी को घूम रहा है, वो चंद्र लोक वो है जो सूरी को घूम रहा है, चंद्र लोक अलग चीज़ है और यह चंद्रमा अलग चीज़ है, यह चंद्र जेसरी सूम्राजा है सौम्राजा स्वुम्राजा टाथ पर सौम्राजा सो होता है Whoa पर संपादन करते हुए पर भक्षन किया करते हैं इसे क्रिया का संपादन करते हुए फ़े Br Shepherd चन क्या करते सुमरस को एवं एनास चंद्रम प्राप्तान कर्मिनो भृत्यान इव स्वामीन इसलिए एवं इसी प्रकार से चंद्र लोगों को प्राप्तवीन कर्मियों को लौकी को दिश्टान भी जरह है उथे यागी को दिश्टान हो इस नहीं अंगो जैसे नोकुरों का सेवा स्वामी लेता है और इस प्रकर स्वामी उन नोकुरों को अपभोग करता है तद्वत समझे उपबुंजते देवाः उसी प्रकार से इन कर्मियों को देवता लोग अपभोग करते है उब्बुंजते देवा हुँ पुनप्रर अपक्षेंग क्रत्वाईट समन्द है तेने कृआ समिहारे अयम लोट देखो टिप्पन नमब राट कृआ समभिविआहारे अयम व्याहारे टिप्पन अशुद्धे अभी हारे हो गया अभी व्याहारय यम लोट एजी धवनय यादी समुच्य अन्यत रस्या में जी तू न्यायः प्रतिवाती लोट अन्यता दृत्वा पत्ते है ये तृत्व नहीं लगता इस समुच्य में ही करना ज्यादा ठीक है सामानि वचन अनु प्रवेश भाव चान्द सहोई है ये सामानि अनु वचन क्यों प्रयोग नहीं किया ये ऐसा है तो आप ये षुetिा आप रहती ऐसा बोलना चभी सामानि का वह चान्द सहोई हुआ है समुच्य में बता रहे देखेए बाषगार यह आप्याय स्वापक्छिय स्वेति न मंत्र रहा यह कोई मंत्र नहीं ऐसा बोल बोल करके खाएंगे पियेंगे किंदरी रिख्याय काते हैं आप्याय आप्याय चमसस्थम भक्षनेन अपक्छें च गृत्वा पुना भक्षेंति इत्यात बार-बार भरना बार-बार खाके खाली करना ये इसका तब भरो पी के खाली करो फिर भरो फिर पी के खाली करो ये इसका बारम-बार इस प्रकार से यग्या यग्यमे रित्तिग लोग किया करते हैं जैसे आप बारंबार करते हैं पीचे छोड चोड करके वहाँ वहीलें कि चौवीज गंडा रगण देते हैं। यह एतना सेवा थोड़ी लेते हैं। थोड़ी देवा लिया। यह तो अनुध करोगे। फिर बुलाएंगे फिर सेवा करो फिर जाओ। 24 गंडा काम नहीं लेते हैं। लब्द शर्रान किर्मन उपकर्ण भूतान, इसलिए देवता हूंगा? उपकर्णों के साधन भूत हो विया, उनको पुनर-पुनर विश्राम यंदा, बार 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 को विश्राम देते हुए, करमान रूपम भलं प्रेच्छंदा, करम के रूपन सेवा रूपी फल प्राप आपसे सिवा लेना चाहेंगे और लेंगे, एवं द्रेवा पित्याओ प्रेच्छंदा, करते हैं?